अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां किताब से चैप्टर नंबर टेन पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है ibrahimsaqqah। देखिए, ये जो चैप्टर है ये एक अफसाना है, यानी कि कहानी है, और बहुत ही इमोशनल कहानी है, क्या बताऊँ, रुला देने वाली। लास्ट में इसका एंड ऐसे किया गया है, इस कहानी के लास्ट में इमोशनल हो जाएंगे आप लोग, जैसे कि रोना आ जाएगा, ठीक है। कोई इमोशनल कहानी नहीं होता, उसी तरह का है। अब ये इसका मतलब ये नहीं कि पूरा कहानी इमोशनल है, नहीं, बीच में थोड़ी खुशी भी है, थोड़ा गम भी है, ठीक है, कभी खुशी कभी गम वाला मोमेंट है इसमें, लेकिन लास्ट में पूरा तरीके से इमोशनल है ये कहानी, मतलब लास्ट में रुला देने वाली है, थोड़ा इमोशनल हो जाएंगे आप लोग। जिस तरह कोई फिल्म नहीं होता है कि लास्ट में जाकर जो उस फिल्म का जो हीरो हीरोइन यानी एक्टर और एक्ट्रेस होते हैं वो मर जाते हैं, थोड़ा इमोशनल लगता है। इन द सेम वे इस कहानी में भी है, इसमें भी जो हीरो हीरोइन है, इट मीन्स एक्टर और एक्ट्रेस है, इसमें जो मेन कैरेक्टर है वो लास्ट में जाकर मर जाता है, ठीक है, और हीरोइन भी मर जाती है। तो बहुत ज़्यादा इमोशनल कहानी है, बट उससे हमें क्या करना है, हम लोगों को तो पढ़ना है, कहानी में डूबना नहीं है, बल्कि हम लोग को कहानी को पढ़ना है। वैसे हम लोग इस कहानी को पढ़ेंगे और पूरे कहानी को मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के जो लेखक हैं उनका नाम जानिए और उनके बारे में थोड़ा जान लीजिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है, ठीक। तो ibrahimsaqqah नाम के इस चैप्टर के और इस अफसाने के लिखने वाले हैं, यानी कि मुसन्निफ़ हैं salambinrazzaq। मुसन्निफ़ यानी कि लेखक salambinrazzaq है, याद रखिएगा। और salambinrazzaq के बारे में जानिए, इनकी पैदाइश हुई थी महाराष्ट्र में पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को, और तालीम डिप्लोमा इन एजुकेशन तक, यानी कि ये एजुकेशन में, शिक्षा में डिप्लोमा किए थे, ठीक है। और उसके बाद से बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों में पैंतीस बरस तक उस्ताद होने के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में वो सबकदोश हुए। बम्बई के स्कूल में जो है ना पैंतीस बरस तक, ठीक है, पैंतीस साल तक वो उस्ताद यानी कि टीचर रहकर वहाँ पर जॉब किए थे। पैंतीस साल तक वो टीचर बने रहे और टीचर का फ़र्ज़ अदा किया, और उसके बाद से उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में उस स्कूल से वो सबकदोश हो गए, यानी कि उनका रिटायरमेंट हो गया, वो रिटायर हो गए, ठीक। उनका पहला अफसाना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में शाये हुआ, नाइनटीन सिक्सटी फोर ईस्वी में उनका पहला अफसाना यानी कि उनका पहला कहानी प्रकाशित किया गया, ठीक। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि salambinrazzaq जो है ना वो हिंदी और मराठी भी जानते हैं, यहाँ तक कि हिटकर की किताबों को और जो कि मराठी में लिखा गया है उस कई सारी किताबों को जो है ना इन इन्होंने उर्दू में ट्रांसलेट किया है। तो इससे मालूम चलता है कि salambinrazzaq मराठी भी जानते हैं। उसके अलावा ये एक हिंदी की किताब को भी लिखे थे जिसका नाम था धीनू, ठीक है, जो कि उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में प्रकाशित किया गया। तो इससे मालूम ये चलता है कि हिंदी की किताबों को लिखे हैं, यानी कि हिंदी भी जानते हैं और मराठी की किताबों को उर्दू में ट्रांसलेट किए हैं, यानी कि ये मराठी भी जानते हैं। तो ये उर्दू के अलावा हिंदी और मराठी जानते हैं, ये मत भूलिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, इनके कुछ कुछ अफसानवी मजमूए यानी कि कहानी की किताब का नाम आप लोग के बुक में दिया गया है, जैसे कि नंगी दोपहर का सिपा सिपाही, ये उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। ये किताब का नाम है, कहानी की किताब का नाम है नंगी दोपहर का सिपाही, जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ, शाये हुआ। एक है मुआवर, जो कि उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ, और शिकस्ता बूतों के दरमियान, ये भी कहानी का ही किताब का नाम है, जो कि दो हज़ार एक ईस्वी में प्रकाशित हुआ, इसको शाये किया गया। और शिकस्ता बूतों के दरमियान ये जो चैप्टर है ना, ये सबसे ज़्यादा फेमस हुआ। इसी से जो है ना salambinrazzaq को इतने ज़्यादा शोहरत मिली। शिकस्ता बूते के दरमियान ये किताब था, बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया। और इसी किताब का कहानी है ये ibrahimsaqqah। ये जो ibrahimsaqqah नाम का अफसाना है, इसी किताब का एक कहानी है, ठीक है। तो आगे बढ़िए, उन्नीस सौ अंठानवे में उन्हें साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला। salambinrazzaq जो मराठी के किताब को उर्दू में ट्रांसलेट किए थे ना, तो ट्रांसलेट करने की वजह से, तर्जुमा करने की वजह से जो है ना उनको उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में साहित्य अकेडमी का इनाम मिला। उसके बाद से दो हज़ार चार में शिकस्ता बूतों के दरमियान ये वाला किताब लिखने की वजह से उन्हें साहित्य अकेडमी का इनाम मिला। दो दो बार मिला था। एक उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में वो मराठी की किताबों को उर्दू में ट्रांसलेट किए थे तो उसके लिए मिला था। उसके बाद से जब वो शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम का ये किताब लिखे और बहुत ज़्यादा ये किताब मशहूर हुआ, तो इसीलिए दो हज़ार चार ईस्वी में फिर साहित्य अकेडमी ने उन्हें अवार्ड दिया, साहित्य अकेडमी इनाम, ठीक है, ये मत भूलिएगा। आगे बढ़िए, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और बिहार के उर्दू अकेडमी ने भी इनाम से सरफराज किया। यहाँ तक कि महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी और बिहार के उर्दू के जो एकेडमी थे वहाँ के भी जो है ना salambinrazzaq को बहुत ज़्यादा इनाम भी दिए, इनको बहुत ज़्यादा इनाम से नवाजा गया, ठीक है। तो ये हो गया salambinrazzaq के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस ibrahimsaqqah का जो पूरा कहानी है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखिए ये जो कहानी है, इस कहानी में salambinrazzaq यानी कि जो लेखक है वो खुद मौजूद है। इनफैक्ट salambinrazzaq खुद कहानी को बता रहे हैं और ये खुद कहानी में भी है salambinrazzaq, ठीक है। तो देखिए इस ibrahimsaqqah नाम की कहानी में ना बताई गई है आ, आ, क्या नाम है, रेगिस्तानी इलाका। रेगिस्तानी इलाका के बारे में इस कहानी में बताया गया है। रेगिस्तानी इलाका का एक गांव है जिसका नाम रहता है धोरन गांव। क्या नाम रहता है?
धोरन गांव। ये धोरन गांव में जो है ना, धोरन गांव के एक स्कूल में salambinrazzaq लेखक जो है, राइटर, वो गए रहते हैं। धोरन गांव के एक स्कूल में इंस्पेक्टर के तौर पर उस स्कूल का मुआयना करने के लिए salambinrazzaq गए रहते हैं। ठीक है, किसके तौर पर? तो इंस्पेक्टर बनकर गए रहते हैं। और ये वही स्कूल रहता है धोरन गांव, जिस स्कूल में salambinrazzaq गए रहते हैं इंस्पेक्टर के बनकर। ये वही स्कूल रहता है जिस स्कूल में salambinrazzaq 25 साल पहले एक टीचर हुआ करते थे। ठीक है, जब वो 25 साल बाद इंस्पेक्टर बनकर उसी स्कूल में आए ना, तो वहाँ का नज़ारा देखे, उस गांव को देखे, पूरा गांव चेंज हो गया था, स्कूल भी चेंज हो गया था। ठीक है, तो वही salambinrazzaq देख रहे हैं कि इस स्कूल के जो हेडमास्टर हैं, आज से 25 साल देख रहे हैं salambinrazzaq की 25 साल पहले भी स्कूल के हेडमास्टर थे अब्दुल रब, और अभी भी स्कूल के हेडमास्टर अब्दुल रब ही हैं। ठीक है, तो salambinrazzaq उस स्कूल का मुआयना किए और बोले कि अब्दुल रब साहब, आपका जो है ना स्कूल का जो कार्यक्रम वो बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है और स्कूल में शांति भी है, बहुत खुशी हुई कि आप इतने अच्छे तरीके से स्कूल चला रहे हैं। तो ये सुनकर इस स्कूल के जो हेडमास्टर रहते हैं अब्दुल रब, उनको बहुत ज़्यादा खुशी होती है और बोलते हैं कि अच्छा, आज रात को आप हमारे घर खाना खाने आ जाइएगा। किसको बोले? अब salambinrazzaq को, जो कि स्कूल में इंस्पेक्टर के तौर पर गए रहते हैं। तो salambinrazzaq बोले ठीक है, आप जाइए, मैं थोड़ा इस स्कूल से बाहर निकल कर थोड़ा यहाँ का नज़ारा देखूँ, थोड़ा घूमूँ और यहाँ की थोड़ी यादों को ताज़ा करूँ। ठीक है, तो इस स्कूल के जो हेडमास्टर है तो वो चले जाते हैं, लेकिन salambinrazzaq जो कि इंस्पेक्टर बनकर आए रहते हैं, अब वो स्कूल से बाहर निकलते हैं और बाहर का गांव का नज़ारा देखते हैं। वो देखते हैं कि 25 साल पहले जो गांव था वो बिल्कुल चेंज हो चुका है 25 साल के बाद। ठीक है, जो कि देख रहे हैं कि मस्जिद का जो गुंबद और मीनार है वो डायरेक्ट दिख रहा है, इधर तालाब में बच्चे जो है वो नहा रहे हैं, और जो मिल राइस मिल की फैक्ट्री है, ठीक है, यानी कि चावल की फैक्ट्री, वहाँ से धुक धुक की आवाज़ सुनाई दे रही है मशीन की। और वो जो मशीन की धुक धुक की आवाज़ सुनाई दे रही थी ना, तो ऐसा लग रहा था salambinrazzaq को कि सन्नाटे का दिल धड़क रहा हो। ठीक है, तो ये सारा नज़ारा salambinrazzaq देखने लगे और अब वो उनको 25 साल पुरानी कहानी याद आने लगी जब वो टीचर हुआ करते थे। अब जो है ना salambinrazzaq आप लोगों को 25 साल पहले लेकर चले गए हैं, 25 साल पहले की कहानी बताना शुरू करते हैं इस चैप्टर में। ठीक है, तो अब मैं आप लोगों को 25 साल पहले लेकर चलती हूँ जब salambinrazzaq इस स्कूल के टीचर हुआ करते हैं। अभी ना वो इंस्पेक्टर बनकर आए हैं, लेकिन 25 साल पहले वो टीचर हुआ करते थे, ये मत भूलिएगा। तो अब मैं आप लोग को 25 साल पहले लेकर जा रही हूँ और जो salambinrazzaq कहानी बता रहे हैं उसको मैं बता रही हूँ आप लोगों को। देखिए, salambinrazzaq बता रहे हैं कि जब मैं पहली बार इस स्कूल में टीचर बनकर आया था, देखिए 25 साल पहले की बात हो रही है, ये मत भूलिएगा।
तो salambinrazzaq कह रहे हैं कि जब मैं स्कूल में पहली बार टीचर बनकर आया था तो मैं उस स्कूल का पहला दिन था, मैं बच्चों को पढ़ाया, अच्छा गया मेरा दिन। और मेरे तरह दो और भी टीचर थे, एक थे जनाब बदरुद्दीन जो कि स्कूल के इंचार्ज थे, और एक थे अमीर अली जो कि मेरे तरह एक नॉर्मल टीचर थे। कौन बता रहा है? salambinrazzaq बता रहे हैं, ठीक है। तो पहला दिन तो मेरा अच्छा से गुजरा, ठीक है, और अच्छे से पढ़ाया मैं। अगली सुबह जब मैं अपने कमरे में था, ठीक है, और मेरे साथ अमीर अली भी थे जो कि चाय पी रहे थे मेरे कमरे में बैठकर, तो अचानक एक नौजवान आया जो कि 20-25 साल का दुबला पतला लग रहा था, पतला दुबला था, ठीक है। और तो देखे salambinrazzaq, और वो जो नौजवान आया तो सलाम किया salambinrazzaq को भी और अमीर अली को भी। तो अमीर अली और salambinrazzaq सलाम का तो जवाब दिए, और उसके बाद से वो जो नौजवान था वो कमरे में आया और उसके हाथ में एक पानी का थैला था। तो उस पानी के थैले से पानी salambinrazzaq के घड़े और बाल्टी में भरने लगा, ठीक है। और जब भर दिया, पूरी तरीके से भर दिया, तो अमीर अली से पूछा वो नौजवान, यानी कि वो लड़का आप बोल सकते हैं, वो बोला लड़का कि लगता है नए मास्टर साहब आए हैं। salambinrazzaq को देखा तो वो सोचा कि लगता है नए मास्टर साहब आए हैं, नए टीचर आए हैं स्कूल के। तो अमीर अली बोले कि जी इनका नाम है salambinrazzaq जो कि इस मतलब स्कूल के नए टीचर हैं, ठीक। और तो salambinrazzaq देख रहे थे कि आखिर लड़का कौन है। तो अमीर अली बताए कि देखो ये जो लड़का है इसका नाम है ibrahimsaqqah। क्या नाम है? ibrahimsaqqah। और मत भूलिएगा चैप्टर का भी नाम है ibrahimsaqqah, ठीक। तो उस लड़का का नाम रहता है ibrahimsaqqah। और अमीर अली बताते हैं ibrahimsaqqah को लोग अब्बू भी बुलाते हैं, ठीक है। क्या बुलाते हैं? अब्बू, ठीक है। और ये एक साकी है, साकी कहते हैं पानी पिलाने वाले को। देखिए जो रेगिस्तानी इलाका होता है ना, वहाँ पर पानी की कमी होती है, तो एक इंसान को मुकर्रर कर दिया जाता है, मतलब एक इंसान को ड्यूटी दी, दे दी जाती है कि तुम क्या करना, सभी लोगों को, गांव के लोगों को तुम पानी पिलाना। तो वो ibrahimsaqqah जो था वो लड़का, उसको मतलब ये ड्यूटी दे दी गई थी कि तुमको पानी पिलाना है। तो अमीर अली बताए कि देखिए इसी के हाथ से सभी लोग पानी पीते हैं और इसका काम है पानी पिलाना, ठीक है, और ये एक साकी है। तो salambinrazzaq बोले कि अच्छा, ठीक है। और उसके बाद से आ, आ, वो जो ibrahimsaqqah नाम का लड़का है वो चला गया। उसको खुशी भी हुई कि चलो मेरी तारीफ़ हो रही है। उसके बाद से वो चला गया। अगली सुबह फिर जो है ना salambinrazzaq अप, अपने कमरे में बैठे थे, पढ़ रहे थे, आ, क्या नाम है, शौक, शौक लखनवी की वो मसनवी पढ़ रहे थे जिसका नाम था ज़हर इश्क, ठीक है। वो मसनवी पढ़ रहे थे तो वो फिर से ibrahimsaqqah पानी की थैली लेकर आया और salambinrazzaq के घड़े में और बाल्टी में पानी भरना शुरू कर दिया, ठीक है। और पानी भर रहा था और फिर बोला, वो जो ibrahimsaqqah है वो salambinrazzaq से बोला कि अच्छा मास्टर साहब, salambinrazzaq तो उस स्कूल के, के टीचर थे, तो पुराने ज़माने, पहले के ज़माने में जो है ना लोग टीचर को मास्टर साहब ही ना बोलते थे, अभी भी बोलते हैं लोग। तो वो ibrahimsaqqah बोला कि अच्छा मास्टर साहब एक बात पूछूँ, आप बुरा तो नहीं मानेंगे? तो salambinrazzaq थोड़े हिचकिचाए और बोले कि ठीक है पूछो, क्या पूछना चाहते हो? तो ibrahimsaqqah बोला कि सुना है कि आप शेर व शायरी भी करते हैं। ठीक, तो salambinrazzaq को खुशी हुई कि चलो मेरे शेर व शायरी की चर्चा गांव में लग रहा है हो रही है, इसीलिए ये लड़का भी पूछ रहा है। तो अपनी खुशी को दबाएं salambinrazzaq और बोले कि तुमको किसने बताया कि मैं शेर व शायरी करता हूँ? तो ibrahimsaqqah बोला कि नहीं, वो अब्दुल्ला भैंसा जो है ना वो बताया। तो salambinrazzaq बोले वो अब्दुल्ला भैंसा सरपंच का बेटा? तो अब ibrahimsaqqah बोला हाँ। तो अ, salambinrazzaq पता नहीं कौन सा अब्दुल्ला भैंसा, मैं नहीं जानता अब्दुल्ला भैंसा, जानबूझकर ये इग्नोर कर रहे थे सल-, salambinrazzaq अपनी तारीफ़ करवाने के लिए। ठीक, तो स-, अ, वो ibrahimsaqqah बोला कि आप बताइए ना, सच में शेर व शायरी करते हैं? तो salambinrazzaq यानी कि मास्टर साहब है वो बोले कि हाँ, लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो? तो ibrahimsaqqah है वो बोला कि क्योंकि मुझको भी शायरी में इंटरेस्ट है, मैं भी कुछ का शेर व शायरी कर ही लेता हूँ। तो salambinrazzaq चौंक गए, वो बोले कि क्या तुम सच में शेर व शायरी करते हो? तो ibrahimsaqqah बोला कि हाँ, शेर व शायरी कुछ कष्ट तो कर ही लेता हूँ, लेकिन गांव में लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं, आप बुरा ना माने तो मैं आपको कल आकर मैं अपनी शेर व शायरी सुनाऊँ? तो salambinrazzaq का तो मन कर रहा था कि मना कर दे, क्योंकि उस ibrahimsaqqah का वो हुलिया देख रहे थे, वो कुछ अच्छा कपड़ा नहीं पहना था, फटा पुराना एक कोट पहन लिया था, लग रहा था कितना पुराना है, उसके बाद से अधफटा पैंट पहना था, उसका हुलिया अच्छा नहीं लग रहा था। तो salambinrazzaq को मन किया कि वो मतलब इग्नोर कर दे, मना कर दे, लेकिन फिर भी उसके पूछने का जो तरीका था ना वो वाकई में बहुत शानदार था। तो वो मना नहीं कर पाए, हिचकिचाए और बोले कि बताओ तुम कहाँ तक पढ़े हो? तो ibrahimsaqqah बोला कि मैं चौथी क्लास तक पढ़ा हूँ। तो salambinrazzaq बोले कि अच्छा, ये तुम्हारे पानी भरना का, भरने का काम आबाई पेशा है क्या? तो यहाँ पर जो है ना ibrahimsaqqah हिचकिचाया और बोला कि आबाई पेशा मतलब क्या होता है? तो salambinrazzaq बोले कि आबाई पेशा मतलब होता है ख़ानदानी पेशा, क्या तुम्हारा पानी भरने का काम ख़ानदानी पेशा है? तो ibrahimsaqqah बोला कि कुछ ऐसा ही समझिए मास्टर साहब, क्योंकि मेरे अब्बू जो है वो पानी भरने का काम करते थे, यानी कि साकी का काम करते थे, लोगों को पानी पिलाते थे, और जब उनकी मौत हो गई तो ये काम मुझ पर डाल दिया गया, अब मैं पानी पिलाने का काम करता हूँ, तो कुछ ऐसा ही आप लोग समझ लीजिए। तो salambinrazzaq बोले कि अच्छा, तो तुम्हारे बाल बीवी बच्चे? तो <laughs> ibrahimsaqqah थोड़ा शर्माया और बोला कि मेरी तो अभी शादी ही नहीं हुई है। ठीक है, तो salambinrazzaq भी थोड़ा वहाँ पर उनको भी हंसी आई तो फिर ये सारी बात को छोड़कर ibrahimsaqqah बोला कि तो फिर मैं कल आऊँ ना मास्टर साहब? तो salambinrazzaq बोले कि ठीक है, तुम कल मगरिब के बाद आना, मगरिब का नमाज़ हो जाएगा उसके बाद आना, ठीक। तो उसके बाद से सलाम बिन वो जो ibrahimsaqqah है वो खुशी खुशी अपना फिर से पानी का थैला उठाया और चला गया, ठीक। अगले दिन salambinrazzaq जो है ना वो उनके जो एक और टीचर थे अमीर अली, उनसे उस सलाम इब-, ibrahimsaqqah के बारे में बताए कि वो लगता है कुछ शेर व शायरी भी करता है। तो इ-, अमीर अली जो थे वो ख़ास ध्यान नहीं दे रहे थे ibrahimsaqqah पर, ठीक है। वो बोल रहे थे कि वो ibrahimsaqqah वो फालतू आदमी है, उस, उस, उसके, उसके पास जाकर तुम क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, तुम अपने काम पर ध्यान दो, कहीं ट्यूशन पकड़ लो और बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दो, ठीक है। मैं वो देखो स्कूल में पढ़ाने के अलावा मैं ट्यूशन भी पढ़ाता हूँ, बच्चे जो है सबसे ज़्यादा मुझे ट्यूशन, अ, मतलब मेरे पास ट्यूशन पढ़ने आते हैं और मैं एक्चुअली जाता हूँ पढ़ाने के लिए लोगों के घर, और वहाँ पर मुझे तरह तरह के खाने भी मिलते हैं खाने के लिए। तो salambinrazzaq बोले तो, अ, मतलब मुझे तो अच्छा लगता है स्कूल में ही पढ़ाना, मैं किसी दूसरे स्टूडेंट के पास जाकर नहीं पढ़ाना चाहता, ठीक है। तो अमीर अली बोले कि नहीं, अ, मतलब अगर दूसरे, अ, स्टूडेंट के घर जाकर अगर आप लोग पढ़ाते हैं तो उससे फ़ायदा होता है। तो salambinrazzaq बोले नहीं, मुझको ये काम नहीं करना है कि स्टूडेंट के घर जाकर पढ़ाऊँ, नहीं, मैं स्कूल में ही पढ़ाऊँगा और यही मेरा पेशा रहेगा, ठीक। तो अगले दिन जो है ना salambinrazzaq मगरिब का नमाज़ पढ़कर और वो अपने कमरे में बैठकर पढ़ रहे थे किताब कोई, तो आया ibrahimsaqqah, क्योंकि वो बोला था ना कि मैं मगरिब के बाद आऊँगा, salambinrazzaq दिए थे टाइम कि मगरिब के बाद आना। तो ibrahimsaqqah आया मगरिब के नमाज़ होने के बाद, वो कुर्ता पजामा पहना था, पूरा अच्छे से तैयार होकर आया था। तो इब्राहिम salambinrazzaq है वो देखे कि सच में आ गया ibrahimsaqqah, ठीक है। तो वो आया और हाथ में एक, अ, किताब लिया था, कॉपी आप बोल सकते हैं, जिसमें वो अपनी शेर व शायरी लिखता है, लिखता था, ठीक है। लेकर आया और अपनी कॉपी जो है ना salambinrazzaq को दे दिया और बोला कि लीजिए मास्टर साहब, इसमें मैं अपनी शेर व शायरी लिखा हूँ, आप ज़रा पढ़ कर देखिए, ठीक। तो salambinrazzaq लिए और कॉपी को खोले ना, तो उस कॉपी में इतने छोटे-छोटे मतलब लफ्ज़ों में लिखा गया था ना कि चींटी बराबर, बोल सकते हैं चींटी, चींटी देखे हैं ना आप लोगों के बुक में खुद चींटी लिखा है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ, ठीक है। salambinrazzaq बोले कि एकदम ये चींटी बराबर लिखा गया है, ठीक है, ये तो मुझसे पढ़ाए गए नहीं, लो ibrahimsaqqah तुम खुद पढ़कर मुझे सुनाओ। ibrahimsaqqah उस कॉपी को ले लिया और शेर व शायरी पढ़कर सुनाने लगा। salambinrazzaq सुन रहे थे और कुछ ख़ास नहीं पढ़ रहा था, उसके पास लफ्ज़ों की कमी थी और बहुत ढेर सारी गलती भी कर रहा था प्रोनाउंसिएशन में, ठीक है। और कुछ इस तरह का शेर व शायरी कर रहा था कि तेरा हर रोज़ खिड़की पे आना और नाजुक से दिल पर बिजली गिराना, कुछ इसी तरह का शायरी जो है ibrahimsaqqah उस किताब में से देखकर पढ़ रहा था, जो वो लिखा था उस कॉपी में से देखकर पढ़ रहा था। तो salambinrazzaq सुने और बोले कि देखो तुम्हारे पास ख्यालात तो हैं, लेकिन उस ख्यालात को ढालने का के लिए तुम्हारे पास लफ्ज़ की कमी है, लफ्ज़ नहीं है। तुम ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ो, किताबों पढ़े, किताब पढ़ोगे ना तो उससे तुम्हारे पास लफ्ज़ों का भंडार लगेगा, और जब तुम्हारे पास लफ्ज़ों की कमी नहीं होगी, ढेर सारे लफ्ज़ रहेंगे ना, तो उसको तुम्हारे ख़यालातों को ढालना आएगा। ठीक है, जो भी तुम फील करते हो, जो भी तुम्हारे अंदर ख़यालात है उसको तुम ढाल सकोगे अगर तुम्हारे पास लफ्ज़ का भंडार रहेगा तो। तो ibrahimsaqqah बोला तो मैं किताबें तो पढ़ता ही हूँ। तो इब्राहिम salambinrazzaq बोले कि अच्छा तो कौन सी किताब पढ़ते हो, ज़रा हमको भी बताओ। तो ibrahimsaqqah बोला कि किस्सा नूरनामा, किस्सा दाए हलीमा, किस्सा यूसुफ़ ज़ुलेखा, इस तरह का किताब तो मैं पढ़ता हूँ। तो salambinrazzaq बोले इस तरह का किताब पढ़ने से नहीं होता है। ठीक है, तो ibrahimsaqqah बोला तो फिर किस तरह का किताब मुझे पढ़ना चाहिए जिससे शेर व शायरी मेरी मजबूत हो। तो salambinrazzaq अपने किताब में से एक पुराना एडिशन का किताब निकाल कर दिया और बोले कि लो इसे पढ़ो, हर रोज़ पढ़ना, और इससे तुम्हारी क्या होगी, जो प्रोनाउंसिएशन है उससे वो भी सुधरेगी और तुम्हारे अंदर जो है ना लफ्ज़ का भंडार लगेगा, तुम ज़्यादा से ज़्यादा लफ्ज़ों को सीख पाओगे। ठीक, अब ले लिया ibrahimsaqqah उस किताब को और उसी वक्त पढ़ना शुरू कर दिया। उसको पढ़ना भी नहीं आ रहा था उस किताब को, लेकिन फिर भी वो पढ़ने की कोशिश कर रहा था। और उसके बाद से वो salambinrazzaq बोले कि अच्छा तुम खाना खाए हो, चलो अगर तुम नहीं, तो वो ibrahimsaqqah बोला कि नहीं अभी मैं खाया नहीं हूँ, जाऊँगा घर अब और जाकर मैं अब खाना बनाऊँगा और उसके बाद से मैं खाना खाऊँगा। ठीक, तो salambinrazzaq, तो वो ibrahimsaqqah चला गया। और उसके बाद से salambinrazzaq भी अपने कमरे में थे। अगले दिन फिर वो पढ़ाने गए और पढ़ा कर आए। उसके बाद से वो 12 बजे का जो है ना खाना खाकर लंच करके salambinrazzaq अपने कमरे में बैठे थे। तो ibrahimsaqqah फिर वापस आया पानी लेकर, थैले में पानी लेकर आया और इब्राहिम से salambinrazzaq के घड़े और बाल्टी में पानी भरने लगा और बोला कि पता है मास्टर साहब, मुझको 3-4 शेर याद हो गया है, जो आप मुझको किताब दिए थे ना उसमें से मैं कितना शेर याद कर लिया हूँ। ठीक है, तो salambinrazzaq बोले कि बहुत अच्छा। ठीक है, फिर वो चला गया। और उसके बाद से 12 बजे के बाद 1-2 घंटा के बाद जो है ना ibrahimsaqqah फिर वापस आया और बोला कि salambinrazzaq, salambinrazzaq को वो मास्टर साहब ना बोलता था, तो बोला कि मास्टर साहब आपको जो है ना बेदार खा, बेदार खा देशमुख के यहाँ आपको खाने जाना है। तो salambinrazzaq समझ गए कि मुझे क्यों खाने जाना है, क्योंकि बेदार खा देशमुख के घर जो है ना बच्चे रहते हैं जिनको पढ़ाना रहता है salambinrazzaq को। तो जिस भी टीचर को जिस घर जिस घर में जाकर पढ़ाना रहता है ना, तो उस घर के लोग पहले टीचर को खिलाते थे, खाना खिलाते थे, खाने पर बुलाते थे। ठीक है, तो वही ibrahimsaqqah आकर बोला कि देखिए आपको बेदार खा देशमुख के घर जाकर पढ़ाना है ना, तो सबसे पहले वो आपको खाना खिलाना चाहते हैं, तो आप जाकर उनके घर खा लीजिएगा। ठीक है, तो salambinrazzaq देखे कि मैं, मेरे पास तो ऑलरेडी खाना है, ऑलरेडी बचा हुआ, तो वो सोचे कि कुछ ibrahimsaqqah को दे दूँ मैं खाना, वो खा लेगा बेचारा, इतना मेहनत करता है। तो salambinrazzaq बोले कि अच्छा इब्राहिम, इधर आओ और देखो मेरे टिफ़िन में जो है ना कुछ खाने बचे हुए हैं, तुम एक काम करो खा लो, वरना अगर नहीं खाना चाहते हो तो लेकर घर चले जाओ, घर पर खा लेना और फिर मेरा टिफ़िन वापस कर देना, बर्तन वापस कर देना। तो ibrahimsaqqah चुपचाप रहा और जाने लगा। तो salambinrazzaq बोले, अरे तुमको सुनाई नहीं दे रहा है, क्यों जा रहे हो, ले लो बर्तन में जो खाना ले है उसको लेकर जाओ, ठीक है। तो ibrahimsaqqah रुक गया और बोला कि मास्टर साहब अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक बात बोलूँ? तो मास्टर साहब बोले, यानी कि salambinrazzaq, हाँ ब-, बोलो क्या बात है। तो ibrahimsaqqah बोला कि मैं ऐसे बचा कुचा हुआ खाना नहीं खाता। अब ये बात सुनकर जो है ना salambinrazzaq की आंखें चौड़ी हो गई, ठीक है। ibrahimsaqqah बोला कि मैं ऐसा बचा कुचा हुआ खाना नहीं खाता, मैं अपनी मेहनत की कमाई पर जो है ना खाना खाता हूँ, मैं अपनी मेहनत करता हूँ, मेहनत से जो भी मुझे पैसा मिलता है, ठीक है, उससे मैं अपनी खाना को खुद से बनाता हूँ और खुद खाता हूँ, ठीक है। अगर मैं इस तरह का फ्री का खाना ढूंढूँ ना तो रोज़ मुझे पाँच छः घर से खाना मिल जाएगा, लेकिन मैं अपनी मेहनत से मेहनत करके उससे पैसा कमा कर तब मैं खाना खाता हूँ, ठीक है, किसी की दी हुई खाने को नहीं खाता हूँ। अब ये बात सुनकर जो मास्टर साहब थे salambinrazzaq, उनकी आंखें चौड़ी हो गई, वो चौंक गए, एक तरह से उनको खुद पर शर्म भी आया, ठीक है। और उसके बाद से ये तो कहकर ibrahimsaqqah चला गया, लेकिन salambinrazzaq को अपने आप पर बहुत ज़्यादा शर्म आ रहा था, ठीक है। और उसके बाद से वो उसी चीज़ के बारे में सोच रहे थे कि देखो वो कितना खुददार है ibrahimsaqqah, कितना वो मेहनती है कि मैं उसको खाना दिया, ऑफ़र किया कि लो तुम खा लो, लेकर चले जाओ अपने घर, खा कर ला कर दे देना, लेकिन फिर भी जो है ना वो कितना मेहनती है कि वो खुद से मेहनत करके पैसा कमा कर वो खुद से खाना बना कर और खाता है, ठीक है। तो ये बात जो है ना salambinrazzaq को बहुत ज़्यादा मोटिवेट की और salambinrazzaq मोटिवेट हो गए। और वो भी क्या किए, अब जो लोगों के घर से salambinrazzaq के पास खाना आता था ना, वो खाना लेना बंद कर दिए, यानी कि गांव की जो बारी आती थी वो बंद कर दिए। गांव के लोगों के पास जो खाना आता था वो खाना बंद कर दिए और ख़ुद से बनाना शुरू किए और ख़ुद से बनाकर ख़ुद से खाना शुरू किए। अगले दिन जो है ना ibrahimsaqqah आया और बोला कि मास्टर साहब आप क्यों गाँव की बारी बंद कर दिए, क्यों गांव के लोगों का खाना, जो खाना दे रहे हैं वो क्यों नहीं खा रहे हैं? तो salambinrazzaq बोले कि अच्छा तुम किसी का दिया हुआ खाते हो? तो ibrahimsaqqah बोला कि किसी के दिए हुए और गांव की बारी में अंतर है। तो ibrahimsaqqah, salambinrazzaq बोले कि कोई अंतर नहीं है, जो बचा हुआ खाना होता है उसको लेकर खाया जाता है, जाकर लिया जाता है और खाया जाता है। और गांव की बारी में फ़र्क सिर्फ इतना ही ना है कि गांव के लोग जो है मुझे मेरे पास खाना ला कर पहुँचाते हैं, तो बात तो एक ही है। तो सलाम ibrahimsaqqah बोला कि आप मेरी बातों को मतलब थोड़ा लाइटली ले लिए हैं, ठीक है। salambinrazzaq बोले नहीं, मैं तुम्हारी बातों से मोटिवेट हुआ हूँ और इसीलिए मैं खुद से बनाकर खाना खाता हूँ। salambinrazzaq जो है एक दिन आ, खाना खाने के लिए वो खाना बना रहे थे, खिचड़ी चढ़ाए थे, खिचड़ी बना रहे थे, ठीक है। तो ibrahimsaqqah आया salambinrazzaq के घर और मास्टर साहब को सलाम अलैकुम किया, यानी कि salambinrazzaq को सलाम किया और उसके बाद से आया और बोला कि मास्टर साहब मैं आपके लिए चावल की रोटी और चटनी लेकर आया हूँ, लीजिए आप खा लीजिए, ठीक है। तो salambinrazzaq बोले कि अच्छा तो मैं तो खिचड़ी चढ़ा दिया, अगर तुम पहले लेकर आए रहते तो शायद मैं खा लेता, लेकिन लाओ रखो, ठीक है। salambinrazzaq बोले कि अच्छा ibrahimsaqqah तुम आज मेरे साथ ही क्यों ना खा लो। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किए salambinrazzaq ibrahimsaqqah को, तब जो है ibrahimsaqqah माना और उनके घर बैठकर खाना खा रहा था। और ibrahimsaqqah salambinrazzaq से पूछा कि अच्छा मास्टर साहब आपकी शादी हो गई? तो म-, salambinrazzaq बोले कि नहीं मेरी शादी तो नहीं हुई है, लेकिन मेरी मंगनी हो गई है, और तुम बताओ। तो वो बोला ibrahimsaqqah नहीं मैं कहाँ एक पानी भरने वाला, ठीक है। तो salambinrazzaq नहीं ऐसा नहीं है, पानी भरने वाली की शादी नहीं होती क्या, अगर कोई लड़की है तो बताओ मैं तुम्हारा मतलब शादी लगवा दूंगा, ठीक है। तो वहाँ पर जो है ना ibrahimsaqqah का चेहरा थोड़ा चेंज हो गया और थोड़ा वो टेंशन, उसका जो चेहरा जो है ना वो टेंशन में, मतलब ऐसा लग रहा था कि वो कुछ सोच रहा है, कुछ टेंशन में है, उसका एक्सप्रेशन ही चेंज हो गया, उसके चेहरे का एक्सप्रेशन। तो salambinrazzaq देखे कि आवा-, अचानक ये ibrahimsaqqah का चेहरा क्यों चेंज हो गया। तो salambinrazzaq पूछे अच्छा इब्राहिम कुछ हुआ है क्या? तो ibrahimsaqqah बोला कि नहीं कुछ नहीं। और उसके बाद से जल्दी जल्दी खाए, उसके बाद तो कुछ नहीं पूछा, ibrahimsaqqah चुप ही हो गया। और उसके बाद से वो खाना खाकर हाथ धोकर और चुपचाप निकल कर चला गया। अब जो है salambinrazzaq वो सोच रहे थे कि ज़रूर कोई बात है कि ibrahimsaqqah जो है ना उसका चेहरा ही चेंज हो गया, आखिर कोई बात है, मैं तो कुछ नहीं बोल दिया, नहीं मैं तो कुछ नहीं बोला, ठीक है। अब जो है ना ibrahimsaqqah गया और उससे, उसके बाद कई दिनों तक जो है ना salambinrazzaq की ibrahimsaqqah से मुलाकात नहीं हुई, ठीक है। salambinrazzaq स्कूल में भी जाते पढ़ाते और अमीर अली से पूछते, और वो खुद सोचते थे कि शायद मैं ही ibrahimsaqqah तो, को तो कुछ गलत नहीं बोल दिया ना कि वो चला गया चुपचाप। तो एक दिन मुलाकात हुई salambinrazzaq से ibrahimsaqqah की, तो वो पूछे, अ, salambinrazzaq कि आखिर मैं तुमको कुछ गलत नहीं ना बोल दिया, उस दिन अचानक तुम उठकर चले गए, ठीक है। तो ibrahimsaqqah बोला नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैं आपकी बात को भला बुरा मान सकता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, ठीक। और उसके बाद से फिर ibrahimsaqqah चला गया और salambinrazzaq वो पढ़ाते और फिर घर पर आ जाते थे। कई दिन इसी तरह चलता रहा और एक दिन जो है ना salambinrazzaq रात को सोए थे तो अचानक जो है ना रात को शोर मचा। रात को salambinrazzaq की नींद खुल गई और वो पूछे लोगों से कि आखिर क्या हुआ है, तो मालूम चला कि बेदार खां देशमुख के घर जो है ना चोर घुस आया है, ठीक। तो चोर को पकड़ने की कोशिश किए थे लोग, लेकिन चोर नहीं पकड़ा पाया, वो भाग गया। अगले दिन salambinrazzaq जाकर जो है ना।
फिर स्कूल में पढ़ाए, फिर वापस घर आ गए। इस तरह कई दिन हो गया, दो चार दिन हो गया। और उसके बाद से फिर वो जब रात को सोए थे और सुबह देर तक सो गए, ठीक है, देर तक सोई रह गए। जब स्कूल की घंटी बजी तब इनको नींद, salambinrazzaq का नींद खुला। तो वो जल्दी जल्दी उठे और फ्रेश होकर तैयार होकर कपड़ा पहनकर जल्दी से स्कूल में पहुँचे। जाकर वहाँ पर देख रहे हैं तो प्रेयर नहीं होता है, प्रार्थना, तो बहुत ही कम बच्चे थे। तो वो जाकर पूछे अमीर अली से, आखिर इतने क्यों बच्चे कम आए हैं आज स्कूल में? तो अमीर अली बोले कि आपको नहीं मालूम है रात को क्या हुआ? तो अमीर salambinrazzaq बोले कि सच में मुझे नहीं मालूम है रात को क्या हुआ, आखिर क्या हुआ था रात को? तो अमीर अली बोला, जो कि टीचर थे, अमीर अली बोले कि रात को जो है ना बेदार खां देशमुख के घर की जो लड़की है, बेदार खां देशमुख की जो लड़की है वो कुएं में गिर कर मर गई, ठीक है। तो salambinrazzaq बोले कि ये तो बहुत बुरा हुआ। और सलाम, वो जो बेदार खां देशमुख जो था ना, उस गांव का सबसे आप बोलिए तो ख़तरनाक टाइप का था। वो एकदम काला कल उठा था और उसका कपड़ा का फैक्ट्री था, आप बोल सकते हैं कपड़ा का दुकान, जो कि कपड़ा बेचा करता था। तो और वो बात करने में भी थोड़ा हुंड टाइप का था बेदार खां देशमुख, और उसी की लड़की की मौत हो गई थी। अब गांव में तरह तरह के लोग जो है ना तरह तरह के बातें बनाने लगे कि बेदार खां देशमुख के घर उस दिन चोरी हुआ था ना, वो कोई चोर नहीं था, बेदार खां देशमुख की जो लड़की थी उसका आशिक आया था, ठीक है। और जब घर उसके घर वालों को पता चला तो घर वाले जो है ना उसको खूब पीटे, बेदार खां देशमुख की लड़की को खूब मारे, खूब सताए। और उसके बाद से शायद पता नहीं उसके घर वाले ही कुएं में फेंक दिए होंगे उसको, या फिर उसको मार से तंग आकर जो है ना वो खुद बेदार खां देशमुख जो की जो लड़की है वो खुद कुएं में गिर गई होगी, अपनी खुदकुशी कर ली होगी। तरह तरह के लोग तरह तरह की बातें बना रहे थे। अब रियलिटी क्या थी अब पता नहीं। salambinrazzaq जो भी बातें बोल रहे थे लोग वो सुन रहे थे चुपचाप, ठीक। अब आगे हुआ ये कि शाम को उस लड़की का जनाजा लेकर जाना था जिसकी मौत हुई थी, बेदार खां देशमुख की लड़की की मौत हुई थी ना, तो उसको आ, मतलब दफन करना था। तो ibrahimsaqqah से कई दिनों तक salambinrazzaq की मुलाकात नहीं हुई थी। तो देखिए जब ऐलान होता है ना मस्जिद में लोग ऐलान करते हैं कि इतना बजे जनाजा लेकर जाया जाएगा, तो ऐलान हुआ और शाम को रात को लेकर जाना था उसको दफन करने के लिए उस लड़की को। तो सभी लोग तैयार हो गए थे और salambinrazzaq एक बार भी वो जनाजा पढ़ने, जनाजा की नमाज़ पढ़ने नहीं गए थे। वो पहली बार उसी लड़की के, उसी लड़की को दफनाने जा रहे थे, उसका जनाजा का नमाज़ पढ़ने जा रहे थे, ठीक है। तो वो तैयार हुए और बाहर निकले, चप्पल पहने और जाने लगे उस लड़की को दफनाने के लिए। सभी लोग जो है ना ढेर सारे लोग इकट्ठा हुए थे उस, क्योंकि वो एक अलग ही मोमेंट था और सभी लोग इसी अलग अलग तरह की बातें बना रहे थे। और उस लड़की की मौत हो गई थी कुएं में कूदकर। अब ये नहीं मालूम था कि वो खुद कुएं में कूदी थी कि उसके घर वाले आ, मतलब फेंक दिए थे, अभी किसी को नहीं मालूम था। और ढेर भीड़ लग गई थी क्योंकि उस गांव का जो सबसे आप बोल सकते हैं मेन आदमी बेदार खां देशमुख की लड़की की मौत हुई थी। तो ढेर सारे लोग जो है ना इकट्ठा हुए थे, उसी में salambinrazzaq भी थे।
जो है ना उस लड़की का जो डेड बॉडी था उसको सुलाया गया, खटिया पर आप बोल सकते हैं, और उसको चारों कंधे, चारों कोने पे जो होता है ना, लोग कंधे पर लेते हैं और लेकर चलना शुरू करते हैं, बिल्कुल उसी तरह लेकर जा रहे थे लोग दफनाने के लिए। और पीछ सबसे पीछे थे salambinrazzaq। बहुत ढेर सारी भीड़ लगी हुई थी और रात का अंधेरा था, तेज़ हवाएं चल रही थी, आसमान में जो है ना तारे टिमटिमा रहे थे, अजीब ही वहाँ का माहौल हो गया था। तो salambinrazzaq जितने भी लोग थे भीड़ के पीछे चल रहे थे, आगे आगे मैयत को लेकर जाया जा रहा था और पीछे सभी लोग भीड़ लगाए हुए थे, उनके भी ये पीछे थे, सबसे पीछे थे salambinrazzaq, ठीक है। वो सोचे कि क्या ज़रूरी है भीड़ में मतलब जाना, पीछे पीछे चलते हैं, शांति में अच्छे से चला जाएगा। और उसके बाद से रात का मतलब जो है ना रात का समय है, थोड़ा दूरी रखा जाएगा तभी अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ध्यान दिए salambinrazzaq कि उनके पीछे भी कोई है जो कि उनके पीछे पीछे आ रहा है, ठीक है। वो काली कंबल ओढ़े हुए कोई इंसान था जो पतला दुबला हलकाता हुआ आ रहा था, तो वो पहचान नहीं पाए salambinrazzaq कि आखिर वो कौन है, ठीक है। जब मैयत को कब्रिस्तान तक लेकर चला गया, लोग चले गए लेकर, तो कब्र वहाँ पर खोद ले, कब्र की खुदाई होती है ना, तो कब्र को लोग खोदने लगे और उसके बाद से मैयत को दफनाने के लिए, और जनाजा का जिन लोगों को नमाज़ नहीं पढ़ना था वो अलग खड़े हो गए थे। तो salambinrazzaq भी जनाजा का नमाज़ नहीं पढ़े, वो क्या किए, वो अलग खड़े हो गए, ठीक है, पेड़ के नीचे। जब वो खड़े हो गए तो क्या देखते हैं कि वही इंसान जो कि salambinrazzaq के पीछे पीछे जब मैयत को लेकर जाया जा रहा था तो वो पीछे पीछे आ रहा था, वही इंसान वही काली कंबल को ओढ़े salambinrazzaq के पास आ रहा है, हलकाता हुआ, हिलता डुलता हुआ, ठीक है, उससे ठीक से चला भी नहीं जा रहा था। और आकर salambinrazzaq के कंधे पर हाथ रखा और बोला कि मास्टर साहब। अब ये बात सुनकर ना salambinrazzaq को समझ में आ गया कि आखिर वो कौन है, वो पहचान गए, वो कोई और नहीं ibrahimsaqqah ही था, ठीक है। तो salambinrazzaq बोले, इब्राहिम तुम? तो बोला ibrahimsaqqah कि जी मैं ही हूँ ibrahimsaqqah, ठीक है। तो salambinrazzaq बोले कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, ठीक है। और उसका जो है ना देखे ibrahimsaqqah का पूरा शरीर गर्म था, एकदम तेज़ तप रहा था, उसको बहुत तेज़ बुखार थी, ठीक है, सर्द था। और उसके बाद से वो काली कंबल बहुत ज़्यादा उसको ठंड भी लग रही थी, कांप रहा था ठंड से और हिलता डुलता हल्का था, उससे चला भी नहीं जा रहा था। लेकिन फिर भी वो कब्रिस्तान तक आया था वो जनाजा को दफनाने की, मतलब उस मैयत को दफनाने के लिए, ठीक है। तो वो क्या किया ibrahimsaqqah, एक मुट्ठी वो मिट्टी लिया था, वो मिट्टी एक मुट्ठी लेकर और salambinrazzaq को दिया और बोला कि ये लीजिए मास्टर साहब, ये मेरी तरफ से ना जब इसको मिट्टी दिया जाएगा, इस मैयत को जब दफनाया जाएगा तो मेरी तरफ से ये एक मुट्ठी मिट्टी जो है ना उस मैयत पर, उस मतलब कब्र पर डाल दीजिएगा, ठीक है। तो salambinrazzaq ले लिए, उस लड़की को दफनाया गया और मिट्टी डालने लगे लोग। तो क्या किए salambinrazzaq, वही जो ibrahimsaqqah मिट्टी दिया था तो वो क्या किए, डाल दिए, ठीक है। और उसके बाद से फिर ध्यान दिए salambinrazzaq कि आखिर ibrahimsaqqah गया किधर। चारों तरफ देखे कहीं भी नज़र नहीं आया ibrahimsaqqah। अब सभी लोग जो है ना दफना कर सभी लोग चले गए और salambinrazzaq ढूंढ रहे थे कि आखिर कहाँ गया ibrahimsaqqah। चारों तरफ नज़र दौड़ाए, कहीं भी नहीं दिखाई दिया। तो फिर salambinrazzaq सोचे कि ibrahimsaqqah चला हो गया होगा अपने घर, उसकी तबीयत अच्छी नहीं लग रही थी, बहुत ज़्यादा उसका तेज़ तबीयत ख़राब था, वो कांप रहा था ठंड से, उससे चला भी नहीं जा रहा था, बहुत तेज़ बुखार था भी उसको, उसका शरीर तप रहा था, तो शायद वो अपने घर चला गया होगा। ये सोचकर salambinrazzaq भी अपने घर चले आए और आकर अपने घर में सो गए, ठीक है। अब अगली सुबह बहुत तेज़ शोर मचा फिर से पूरे गाँव में, सभी लोग इधर उधर दौड़ कर कब्रिस्तान की तरफ जाने लगे, ठीक है। जब तेज़ शोर मचा तो salambinrazzaq की आँख खुल गई सुबह। वो जल्दी से उठे और कमरे का दरवाज़ा खुलकर बाहर निकले और एक इंसान को रुका कर पूछे कि आखिर हुआ क्या है, बात क्या है। तो वो इंसान बताया कि बेदार खां देशमुख की लड़की को जहाँ दफनाया गया था ना, उसी के कब्र के ऊपर एक अ, किसी का इंतकाल हो गया, कोई मर गया है, ठीक है। अब जो है ना salambinrazzaq मतलब तेज़ी से चप्पल पहने और दौड़ कर फिर कब्रिस्तान तक गए। ढेर सारी भीड़ लगी हुई थी उस कब्र के आसपास। भीड़ को हटाते हुए जो है ना salambinrazzaq जाकर देखे तो वही इंसान जो काली कंबली ओढ़े हुए था, यानी कि काली कंबल को ओढ़कर आया हुआ था, यानी कि ibrahimsaqqah, उस बेदार खां देशमुख की लड़की के कब्र के ऊपर मरा पड़ा है, ठीक है। तब जाकर जो है ना salambinrazzaq को सारी गुत्थी समझ में आई, ठीक है। उस वो उस दिन समझ गए कि उस दिन बेदार खां देशमुख के घर जो है ना कोई चोर नहीं, ibrahimsaqqah ही गया था। और उसके बाद से उस दिन जो है ना ibrahimsaqqah की एक्सप्रेशन, चेहरे का जो एक्सप्रेशन है इसीलिए चेंज हो गया था क्योंकि मैं उससे पूछा था कि कोई लड़की है तो बताओ, मैं तुम्हें उससे शादी लगा दूंगा। लेकिन ibrahimsaqqah जानता था कि बेदार खां देशमुख इस गांव का सबसे ख़तरनाक इंसान है, वो कभी भी एक पानी भरने वाले इंसान से अपनी बेटी की शादी नहीं करेगा, मर जाएगा लेकिन एक पानी भरने वाले साकी से जो है ना वो शादी नहीं करेगा, ठीक है। और ये बात जो है ना ibrahimsaqqah salambinrazzaq को नहीं बता पाया था और सारा गुत्थी, सारा कहानी जो है ना salambinrazzaq को समझ में आ गया कि ibrahimsaqqah जो है ना बेदार खां देशमुख की लड़की से मोहब्बत करता था और वो जानता था कि ये शादी कभी भी नहीं हो सकती थी। और इसीलिए जो है ना बेदार खां देशमुख की लड़की भी मौत हो गई, वो भी खुदकुशी कर ली। और उसके साथ साथ जब उसकी मौत हो गई, उसको दफना दिया गया, तो उसकी कब्र पर आकर रात भर रोया ये ibrahimsaqqah और उसकी तबीयत भी ख़राब थी और रात भर रोने की वजह से आखिर उसकी भी मौत हो गई, ठीक है।
तो ये ऊंच नीच के भेदभाव की वजह से है ना यहाँ पर दो लोगों की जान चली गई। ये salambinrazzaq को समझ में आ गई थी, ठीक है। अब ये सोचते सोचते जो है ना 25 साल के बाद जो इंस्पेक्टर के तौर पर स्कूल में आए थे salambinrazzaq, ये सोच रहे थे वहीं पर, और ये सोचते सोचते उसी कब्रिस्तान तक पहुंच गए थे salambinrazzaq, जहां पर उस बेदार खां देशमुख की लड़की को दफनाया गया था, ठीक है। तो फिर वो उनको मालूम ही नहीं चला कि वो उस कब्रिस्तान तक पहुंच गए। फिर उसके बाद से इस स्कूल के जो हेडमास्टर है अब्दुल रब, वो आकर बोले कि salambinrazzaq इंस्पेक्टर साहब आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तो salambinrazzaq बोले कि नहीं, मैं इसी तरह घूमने के लिए आया था, यहाँ पर मैं पहुँच गया, बट कोई दिक्कत नहीं, अब चलिए हम लोग चलते हैं, ठीक है। और उसके बाद से salambinrazzaq चले गए अब्दुल रब के यहाँ खाने के लिए, ठीक। तो ये था आप लोगों का पूरी कहानी। कोई भी कंफ्यूजन है इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो don't forget to subscribe and hit the bell icon. जब आप लोग घंटी को दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर आप लोग को क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।